Hello friends, welcome back to mansistudychannel। दोस्तों आज है 5 जुलाई 2024 और 5 जुलाई 2024 से रिलेटेड current affairs के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज की क्लास में सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप लोग पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है। आप सभी लोग सुबह 7 बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए। इससे आपकी तैयारी current affairs में बेहतर होने वाली है और आगे आने वाले सभी एग्जाम में आप लोग current affairs से रिलेटेड जितने भी टाइप के क्वेश्चन एग्जाम हॉल में पूछे जाते हैं आप उन सभी टाइप के क्वेश्चन का आंसर बहुत इजीली दे पाएंगे। तो चलिए देरी ना करते हुए आज के पहले क्वेश्चन पर आते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लिखा है, किस देश की नौसेना ने भारतीय garden reach ship builders and engineers के साथ 800 टन वजनी समुद्री जहाज के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? Which country Navy has signed a deal with the Indian Garden Reach Ship Builders and Engineers for an 800 tons ocean going tub? First option है तंजानिया, सेकेंड ऑप्शन है बांग्लादेश, थर्ड ऑप्शन है ओमान, फोर्थ ऑप्शन है सिंगापुर। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी बांग्लादेश। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। बांग्लादेश नौसेना ने भारतीय garden reach ship builders and engineers के साथ 800 टन वजनी समुद्री जहाज के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। यह एक बड़ा अनुबंध है जिस पर 500 मिलियन डॉलर की ऋण सहायता के तहत हस्ताक्षर किए जाएंगे। इस समझौते पर ढाका में जी आर एस ई और बांग्लादेश नौसेना के रक्षा खरीद महानिदेशालय के प्रतिनिधियों की उपस्थिति में हस्ताक्षर किए गए। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किस राज्य सरकार ने जून 2024 में मुख्यमंत्री किसान सम्मान निधि योजना शुरू की है? Which state government has launched Mukhyamantri Kisan Samman Nidhi scheme in June 2024? First option है उत्तर प्रदेश ने, सेकंड ऑप्शन है गुजरात ने, थर्ड ऑप्शन है राजस्थान ने या फोर्थ ऑप्शन है पंजाब ने।
बताइएगा दोस्तों, किस राज्य सरकार ने जून 2024 में मुख्यमंत्री किसान सम्मान निधि योजना शुरू की है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी, राजस्थान राज्य सरकार ने। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। राजस्थान के मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा ने टोंक की कृषि उपज मंडी में राज्य सरकार की मुख्यमंत्री किसान सम्मान निधि का शुभारंभ किया। मुख्यमंत्री ने राज्य के लगभग पैंसठ लाख किसानों को पहली किस्त के रूप में 650 करोड़ रुपए जारी किए। राज्य के पात्र किसानों को पीएम किसान योजना के तहत केंद्र सरकार द्वारा प्रतिवर्ष दिए जाने वाले छह हजार रुपए के साथ साथ राज्य योजना के तहत भी लाभ मिलेगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, जून 2024 के लिए सकल वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी संग्रह कितना रहा है? The gross goods and service tax GST collection for June 2024 stood at. First option है दोस्तों 1.54 लाख करोड़ रुपी, सेकेंड ऑप्शन है 1.64 लाख करोड़ रुपी, थर्ड ऑप्शन है 1.74 लाख करोड़ रुपी या फोर्थ ऑप्शन है 1.84 लाख करोड़ रुपी। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, जून 2024 के लिए सकल वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी संग्रह कितने रुपए रहा है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी 1.74 लाख करोड़ रुपी। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। जून 2024 के लिए सकल वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी संग्रह 1.74 ट्रिलियन रुपए रहा है, जो साल दर साल 7.7 प्रतिशत की वृद्धि दर्शाता है। यह वार्षिक वृद्धि अप्रैल और मई में दर्ज की गई क्रमशः बारह दशमलव चार प्रतिशत और दस प्रतिशत की वृद्धि से काफ़ी कम है। महीने दर महीने के आंकड़े भी स्थिर रहे। इस साल मई में सकल जीएसटी संग्रह एक दशमलव सात तीन ट्रिलियन रुपए रहा, जबकि अप्रैल में दो दशमलव एक ट्रिलियन रुपए का रिकॉर्ड उच्च जीएसटी संग्रह हुआ। जून के राजस्व ने वित्तीय वर्ष अब तक का कुल पाँच दशमलव पाँच सात ट्रिलियन रुपए का आंकड़ा छू लिया है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, भारत सरकार के किस मंत्रालय ने भारतीय जीव जंतु चेक लिस्ट पोर्टल लॉन्च किया है? Which ministry of the goal has launch the fauna of India check list portal? First option है ministry of health and family welfare, second option है ministry of environment and forest, third option है ministry of housing and urban affairs या फोर्थ ऑप्शन है ministry of new and renewable energy.
बताइएगा दोस्तों, भारत सरकार के किस मंत्रालय ने भारतीय जीव जंतु चेकलिस्ट पोर्टल लॉन्च किया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number B, ministry of environment and forest. चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव के अनुसार भारत अपनी संपूर्ण जीव जंतुओं की सूची तैयार करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। इसमें एक लाख चार हजार पाँच सौ इकसठ प्रजातियां शामिल हैं। इससे भारत जैव विविधता, दस्तावेजीकरण और संरक्षण में वैश्विक अग्रणी बन गया है। मंत्री ने 30 जून 2024 को पश्चिम बंगाल के कोलकाता में भारतीय प्राणी सर्वेक्षण की 109वीं वर्षगांठ मनाने के लिए कोलकाता में आयोजित एक समारोह में यह जानकारी दी। उन्होंने भारतीय प्राणी सर्वेक्षण द्वारा संचालित भारतीय जीव जंतुओं की सूची पोर्टल का औपचारिक रूप से शुभारंभ भी किया, जिसमें भारत की ज्ञात समस्त एक लाख चार हजार पाँच सौ इकसठ जीव जंतुओं की सूची उपलब्ध है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, जुलाई 2024 में किस बैंक ने उधारकर्ताओं की क्रेडिट प्रोफाइल का आकलन करने के लिए सह उधार व्यवसाय के तहत Piramal capital and housing finance limited के साथ साझेदारी की है? In July 2024, which bank has partnered with Piramal Capital and Housing Finance Limited under the co-lending business to assess the credit profile of borrowers? First option है फेडरल बैंक, सेकेंड ऑप्शन है एक्सिस बैंक, थर्ड ऑप्शन है यस बैंक, फोर्थ ऑप्शन है एचडीएफसी बैंक। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number B, Axis bank. चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। भारत के तीसरे सबसे बड़े निजी क्षेत्र के बैंक एक्सिस बैंक ने सह ऋण कारोबार के तहत Piramal capital and housing finance limited के साथ साझेदारी की है। इस साझेदारी के माध्यम से दोनों ऋणदाता ग्रामीण और अर्ध शहरी क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित करते हुए मध्यम और निम्न आय वर्ग के उधारकर्ताओं को ऋण प्रदान करेंगे। यह साझेदारी एक्सिस बैंक की वित्तीय विशेषज्ञता और पिरामल फाइनेंस की ऋण प्रसंस्करण प्रौद्योगिकी का लाभ उठाएगी ताकि उधारकर्ताओं की क्रेडिट प्रोफाइल का आकलन किया जा सके और उन्हें पिरामल फाइनेंस की 490 शाखाओं के नेटवर्क के माध्यम से प्रतिस्पर्धी ब्याज दरों पर ऋण प्रदान किया जा सके। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, ट्रू कॉलर ने फ्रॉड इंश्योरेंस लॉन्च करने के लिए किस सामान्य बीमा कंपनी के साथ साझेदारी की है? Truecaller has partnered with which general insurance company to launch fraud insurance? First option है Bajaj Allianz general insurance, second option है Bharti AXA general insurance, third option है H D F C Ergo general insurance या फोर्थ ऑप्शन है रॉयल सुंदरम जनरल इंश्योरेंस। बताइएगा दोस्तों, ट्रू कॉलर ने फ्रॉड इंश्योरेंस लॉन्च करने के लिए किस सामान्य बीमा कंपनी के साथ साझेदारी की है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number C, H D F C Ergo general insurance के साथ। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। दुनिया के अग्रणी वैश्विक संचार प्लेटफॉर्म ट्रू कॉलर ने धोखाधड़ी बीमा शुरू करने के लिए भारत की अग्रणी सामान्य बीमा company H D F C Ergo के साथ साझेदारी की है। इस पहल का उद्देश्य भारत में डिजिटल संचार धोखाधड़ी के खिलाफ उपभोक्ताओं को बेहतर सुरक्षा प्रदान करना है। धोखाधड़ी बीमा उत्पाद पूरे भारत में एंड्रॉयड और आईओएस उपयोगकर्ताओं को दस हजार रुपये तक का कवरेज प्रदान करेगा। यह उत्पाद ट्रू कॉलर के वार्षिक प्रीमियम ग्राहकों के लिए उपलब्ध है और सभी मौजूदा ग्राहक अपनी मौजूदा योजना के तहत इस सुरक्षा का मुफ्त लाभ उठा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में किस बैंक ने ग्रामीण और अर्ध शहरी बाजारों में उच्च मूल्य वाले ग्राहकों के लिए यूनियन प्रीमियर शाखाएं शुरू की हैं? Recently which bank has launched Union Premier branches for high value customers in rural and semi urban markets? First option है Punjab and Sind bank, second option है Indian Overseas bank, third option है यूनियन बैंक ऑफ India या फोर्थ ऑप्शन है कर्नाटक बैंक। बताइएगा दोस्तों, हाल ही में किस बैंक ने ग्रामीण और अर्ध शहरी बाजारों में उच्च मूल्य वाले ग्राहकों के लिए यूनियन प्रीमियर शाखाएं शुरू की हैं? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number C, Union Bank of India ने। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं।
यूनियन बैंक ऑफ India ने ग्रामीण और अर्ध शहरी बाजारों में उच्च मूल्य वाले ग्राहकों के लिए यूनियन प्रीमियर शाखाएं शुरू की हैं। व्यक्तिगत बैंकिंग सेवाएं प्रदान करने के लिए डिजाइन की गई ये शाखाएं आर यू एस यू बाजारों में उच्च मूल्य वाले ग्राहकों के लिए एक ही छत के नीचे उत्पादों और सेवाओं की एक विस्तृत श्रृंखला पेश करेगी। प्रत्येक यूनियन प्रीमियर ग्राहक को अपनी सभी बैंकिंग आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए एक व्यक्तिगत रिलेशनशिप मैनेजर तक पहुंच प्राप्त होगी। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, आयकर विभाग के प्रशासनिक निकाय केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the new chairman of the Central Board of the Direct Taxes, the administrative body for the Income Tax Department? First option है रवि अग्रवाल, सेकेंड ऑप्शन है नवीन शर्मा, थर्ड ऑप्शन है अंशिका सिंह या फोर्थ ऑप्शन है सुनील मेनन। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, आयकर विभाग के प्रशासनिक निकाय केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number A Ravi Agarwal ji को। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। 1988 बैच के आईआरएस अधिकारी रवि अग्रवाल को आयकर विभाग के प्रशासनिक निकाय केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। वह 1986 बैच के भारतीय राजस्व सेवा अधिकारी नितिन गुप्ता का स्थान लेंगे, जिनका अध्यक्ष के रूप में विस्तारित कार्यकाल 30 जून को समाप्त हो गया था। अग्रवाल की नियुक्ति जून 2025 तक बढ़ा दी गई है। सीबीडीटी के नीति ढांचे में निरंतरता सुनिश्चित करने के लिए अनुबंध के आधार पर पुनर्नियुक्ति की जाएगी। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, वित्तीय सेवा संस्थान ब्यूरो ने चल्ला श्री निवासुलु शेट्टी को भारतीय स्टेट बैंक का अगला चेयरमैन चुना है। शेट्टी एसबीआई के कितने नंबर के चेयरमैन होंगे? Financial Services Institution Bureau has selected Challa Sreenivasulu Setty as the next chairman of State Bank of India. Setty will be the chairman of SBI. First option है ट्वेंटी सेवेंथ, सेकेंड ऑप्शन है ट्वेंटी सिक्स्थ, थर्ड ऑप्शन है ट्वेंटी फिफ्थ या फोर्थ ऑप्शन है ट्वेंटी फोर्थ।
बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number A twenty seventh. चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। वित्तीय सेवा संस्थान ब्यूरो ने चल्ला श्रीनिवासुलू शेट्टी को भारतीय स्टेट बैंक के अगले अध्यक्ष के रूप में चुना है। इस पद के लिए अश्विनी तिवारी और विनय टोंस दो अन्य दावेदार थे। शेट्टी मौजूदा चेयरमैन दिनेश खारा की जगह लेंगे। वह तिरसठ साल के हो जाएंगे, जो एसबीआई चेयरमैन पद के लिए अधिकतम आयु सीमा है। उनका कार्यकाल अगस्त 2024 में समाप्त होने वाला है। वर्तमान में शेट्टी सबसे वरिष्ठ प्रबंध निर्देशक हैं और उन्होंने बैंक में 35 वर्षों तक काम किया है। उन्हें 2020 में एमडी के रूप में नियुक्त किया गया था और वे एसबीआई में अंतर्राष्ट्रीय बैंकिंग, वैश्विक बाजार और प्रौद्योगिकी के प्रमुख हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है friends, India first life insurance के नए प्रबंध निर्देशक एमडी और मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the new managing director MD and chief executive officer CEO of India First Life Insurance? First option है गौरव बनर्जी, सेकेंड ऑप्शन है जेठा अहीर, थर्ड ऑप्शन है विनोद गनात्रा, फोर्थ ऑप्शन है ऋषभ गांधी। बताइएगा दोस्तों, इंडिया फर्स्ट लाइफ इंश्योरेंस के नए प्रबंध निर्देशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number D Rishabh Gandhi को। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। India first life insurance company limited ने 1 जुलाई से ऋषभ गांधी को अपना नया प्रबंध निर्देशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया है। गांधी, जो पहले डिप्टी सीईओ थे, विशाखा आर एस का स्थान लेंगे, जो 9 साल की सेवा के बाद 30 जून 2024 को सेवानिवृत्त होंगी। बीएफएसआई उद्योग में लगभग तीन दशकों के अनुभव के साथ गांधी ने संगठन का नेतृत्व करने पर गर्व व्यक्त किया और इंडिया फर्स्ट लाइफ को प्रत्येक भारतीय के लिए सबसे पसंदीदा बीमाकर्ता बनाने के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए प्रतिबद्ध व्यक्त की है। ठीक है दोस्तों, आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट के नोट्स भी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। एग्जाम के नज़रिए से दोस्तों क्लास बहुत हेल्पफुल रही होगी आप लोगों के लिए। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो और सारे फैक्टों को आप लोगों ने अच्छे से समझा हो तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल mansistudychannel को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों।